Welcome back to my YouTube channel Galaxy Classes PNJ. आप सभी का हमारे YouTube channel Galaxy Classes PNJ में स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हों तो कृपया चैनल को subscribe करें और वीडियो को लाइक व शेयर करें। धन्यवाद। प्यारे दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सुंदरकांड के लंका दहन के समय के चौपाई के बारे में व्याख्या करेंगे, जिसमें हवा कितने प्रकार का होता है। आइए सुनते हैं पूरी व्याख्या और देखिए पूरा वीडियो। चलिए प्रारंभ करते हैं। सुंदरकांड पढ़ते हुए 25वें दोहे पर ध्यान थोड़ा रुक गया। तुलसीदास जी ने सुंदरकांड में जब हनुमान जी ने लंका में आग लगाई थी, उस प्रसंग पर लिखा है, हरि प्रेरित तेही अवसर चले मरुत उनचास, अट्टहास करी गर्जा कपि बनी लाग आकाश। अर्थात जब हनुमान जी ने लंका को अग्नि के हवाले कर दिया तो भगवान की प्रेरणा से उनचासों पवन चलने लगे। हनुमान जी अट्टहास करके गरजे और आकार बढ़ाकर आकाश से जा लगे। इस पर विचार किया गया कि इन उनचास मरुत का क्या अर्थ है। यह तुलसीदास जी ने भी नहीं लिखा। फिर सुंदरकांड में वर्णित उनचास प्रकार की वायु के बारे में जानकारी खोजने के लिए अध्ययन करने पर सनातन धर्म पर अत्यंत गर्व हुआ। तुलसीदास जी के वायु ज्ञान पर सुखद आश्चर्य हुआ, जिससे शायद आधुनिक मौसम विज्ञान भी अनभिज्ञ है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि वेदों में वायु की सात शाखाओं के बारे में विस्तार से वर्णन मिलता है। अधिकतर लोग यही समझते हैं कि वायु तो एक ही प्रकार की होती है, लेकिन उसका रूप बदलता रहता है, जैसे कि ठंडी वायु, गर्म वायु और समान वायु, लेकिन ऐसा नहीं है। दरअसल जल के भीतर जो वायु है उसका वेद पुराणों में अलग नाम दिया गया है और आकाश में स्थित जो वायु है उसका नाम अलग है। अंतरिक्ष में जो वायु है उसका नाम अलग और पाताल में स्थित वायु का नाम अलग है। नाम अलग होने का मतलब यह कि उसका गुण और व्यवहार भी अलग ही होता है। इस तरह वेदों में सात प्रकार की वायु का वर्णन मिलता है। ये सात प्रकार ये हैं। नंबर एक, प्रवाह। नंबर दो, आवह। नंबर तीन, उद्वह। नंबर चार, संवह। नंबर पाँच, विवह। नंबर छः, परिवह। नंबर सात, परावह। अब आइए और वी एक। प्रवाह। पृथ्वी को लांघकर मेघमंडल पर्यंत जो वायु स्थित है उसका नाम प्रवाह है। इस प्रवाह के भी प्रकार हैं। यह वायु अत्यंत शक्तिमान है और वही बादलों को इधर-उधर उड़ाकर ले जाती है। धूप तथा गर्मी से उत्पन्न होने वाले मेघों को यह प्रवाह वायु ही समुद्र जल से परिपूर्ण करती है, जिससे ये मेघ काली घटा के रूप में परिणत हो जाते हैं और अतिशय वर्षा करने वाले होते हैं। नंबर दो। आवह सूर्यमंडल में बंधी हुई है, उसी के द्वारा ध्रुव से आबद्ध होकर सूर्यमंडल घुमाया जाता है। नंबर तीन। उद्वह। वायु की तीसरी शाखा का नाम उद्वह है, जो चंद्रलोक में प्रतिष्ठित है। इसी के द्वारा ध्रुव से संबद्ध होकर यह चंद्रमंडल घुमाया जाता है। नंबर चार। संवह। वायु की चौथी शाखा का नाम संवह है, जो नक्षत्र मंडल में स्थित है। उसी से ध्रुव से आबद्ध होकर संपूर्ण नक्षत्र मंडल घूमता रहता है। नंबर पाँच। विवाह। पांचवी शाखा का नाम विवाह है और यह ग्रह मंडल में स्थित है। उसके ही द्वारा यह ग्रह चक्र ध्रुव से संबद्ध होकर घूमता रहता है। नंबर छह। परिवह। वायु की छठी शाखा का नाम परिवह है, जो सप्तर्षि मंडल में स्थित है। इसी के द्वारा ध्रुव से संबद्ध हो सप्तर्षि आकाश में भ्रमण करते हैं। नंबर सात। परावह। वायु के सातवें स्कंध का नाम परावह है, जो ध्रुव में आबद्ध है। इसी के द्वारा ध्रुव चक्र तथा अन्यान्य मंडल एक स्थान पर स्थापित रहते हैं। इन सातों वायु के सात सात गण हैं, जो निम्न जगह में विचरण करते हैं। नंबर एक ब्रह्मलोक। नंबर दो इंद्रलोक। नंबर तीन अंतरिक्ष। नंबर चार भूलोक की पूर्व दिशा। नंबर पाँच भूलोक की पश्चिम दिशा। नंबर छह भूलोक की उत्तर दिशा। नंबर सात भूलोक की दक्षिण दिशा। इस तरह सात एक सात उनचास कुल उनचास मरुत अर्थात हवा हो जाते हैं, जो देव रूप में विचरण करते रहते हैं। अद्भुत ज्ञान। हम अक्सर रामायण, भगवत गीता पढ़ तो लेते हैं, परंतु उनमें लिखी छोटी छोटी बातों का गहन अध्ययन करने पर अनेक गूढ़ एवं ज्ञानवर्धक बातें ज्ञात होती हैं। जय श्री राम, जय हनुमान। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें व अभी तक न किए हो तो चैनल को subscribe करें। फिर मिलेंगे ऐसे ही नए व रोचक वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।